पहला प्रश्न है चार दशमलव आठ प्लस एक दशमलव पाँच माइनस तीन दशमलव छः माइनस दो दशमलव चार प्लस दो दशमलव पाँच। तो पहले जो जोड़ वाला है उसको हम जोड़ लेंगे, उसके बाद जो घटाव में जो माइनस में है उसको भी हम जोड़ लेंगे, ठीक है। तो पहले हम जो जिसके आगे जोड़ है उसको एक साथ लिख लेते हैं। देखिए इसके आगे कुछ नहीं है तो ये भी जोड़ में ही है। उसके बाद इसको लिख लेते हैं प्लस दो दशमलव पाँच, ठीक है। अब जिसके आगे माइनस है इस तरफ लिख लेंगे अंतिम में। तो चार दशमलव आठ जोड़ एक दशमलव पाँच जोड़ दो दशमलव पाँच, देखिए प्लस दो दशमलव पाँच है, इसको एक साथ तीनों को हम लिख लिए और जो माइनस है उसको एक साथ अलग लिख लेंगे। अब पहले हम इन तीनों को जोड़ देते हैं। तो देखिए दशमलव के जो दायां तरफ अंक है वो दायां तरफ से ही जुटेगा और दशमलव के जो बायां तरफ अंक है वो बायां तरफ वाला से ही जुटेगा। तो आठ पाँच तेरह, तेरह पाँच अट्ठारह, हाथ में रहा एक, देखिए दो एक तीन, तीन और चार कितना हो गया सात, सात एक आठ, यानी हो गया आठ दशमलव आठ। अब दोनों माइनस में है तो दोनों जब माइनस में है तो जो जोड़ होगा। तो देखिए छः चार दस, हाथ में रहा एक, तीन और दो पाँच एक छः, कितना आ गया छः दशमलव शून्य। अब हम इससे देखिए इसको घटा देंगे, ठीक है, क्योंकि पहले जोड़ होता है उसके बाद अंत में घटाव होता है, तो इसलिए पहले देखिए हम जोड़ लिए हैं सबको, जो अंत में बचा उसको घटाएंगे। तो आठ दशमलव आठ से छः दशमलव शून्य को घटा देंगे तो कितना आएगा आठ, आठ में से छः गया दो, यानी दो दशमलव आठ इसका उत्तर होगा। तो इसका उत्तर होगा दो दशमलव आठ। तो हमेशा याद रखना है कि पहले जब भी जोड़ और घटाव दोनों हो, दोनों का चिन्ह हो, तो पहले जोड़ जोड़ करेंगे, उसके बाद अंत में घटाएंगे। अब देखिए दूसरा, दूसरा में है दो दशमलव दो जोड़ दो दशमलव आठ घटाओ दो दशमलव पाँच माइनस एक, दो दशमलव दो जोड़ दो दशमलव आठ माइनस दो दशमलव पाँच माइनस एक।
तो इसमें भी हम पहले देखिए ये दोनों जोड़ में है, इसके आगे कुछ नहीं है तो ये प्लस में ही है, माइनस, और जो माइनस में है वो दोनों एक साथ है, ठीक है। तो पहले हम इन दोनों को जोड़ेंगे तो देखिए आठ और दो कितना होगा, दस। दशमलव के जो दायां तरफ वाला अंक है, यानी बाद में दशमलव के जो बाद वाला अंक है उसको बाद वाला से ही जोड़ेंगे तो आठ और दो दस, ठीक है। अब दशमलव हाथ में रहा एक, अब देखिए इधर वाला अंक दशमलव के जो पहले अंक है तो दो और दो चार एक पाँच, कितना हो गया पाँच दशमलव शून्य माइनस, अभी दोनों माइनस में है तो दोनों को जोड़ देंगे, ठीक है। तो कितना हो जाएगा, देखिए इसके साथ कुछ नहीं है तो दशमलव शून्य है, इसके साथ कुछ नहीं है तो देखिए हम रफ में दो दशमलव पाँच और एक दशमलव शून्य, एक को हम लिख सकते हैं एक दशमलव शून्य, ठीक है, एक को हम एक दशमलव शून्य लिख सकते हैं, तो जोड़ेंगे तो कितना आएगा तीन दशमलव पाँच। तो यहाँ पे लिखेंगे माइनस तीन दशमलव पाँच। तो एक जिसके साथ दशमलव नहीं लगा उसके साथ हम दशमलव लगा के शून्य लिख सकते हैं, ठीक है। दशमलव के बाद शून्य लगाना कोई फर्क नहीं पड़ता है, एक ही रहेगा वो। तो इन इन दोनों को जोड़ दिए, कितना आ गया तीन दशमलव पाँच। अब घटा देंगे तो देखिए दस, ये शून्य शून्य है तो ये घटेगा कैसे, देखिए पाँच दशमलव शून्य और है तीन दशमलव पाँच, ठीक है। तो घटाना है तो देखिए शून्य से तो पाँच घटेगा नहीं, तो इससे पैंचा लेगा तो ये हो जाएगा दस, दस में से पाँच गया पाँच, ये चार हो जाएगा, चार में से तीन गया एक, तो यानी एक दशमलव पाँच इसका उत्तर होगा, एक दशमलव पाँच इसका उत्तर हो जाएगा। तो दशमलव के बाद जो अंक है शून्य, तो शून्य से पाँच घटाएंगे तो इससे पैंचा लेगा तो ये हो जाएगा चार, ठीक है, ये हो जाएगा दस, दस में से पाँच गया पाँच, चार में से तीन गया एक। प्रश्न तीन, तीन में है दशमलव दो जोड़ दो दशमलव तीन माइनस दशमलव चार गुना एक दशमलव पाँच, दशमलव दो जोड़ दो दशमलव तीन माइनस दशमलव चार गुना एक दशमलव पाँच। तो यहाँ पे जोड़ घटाओ और गुना देखिए तीनों है, तो जब जोड़ घटाओ गुना हो तो पहले गुना होगा, उसके बाद जोड़ और अंत में घटाओ, ठीक है।
तो भागा अगर मान लीजिए यहाँ पे भागा भी रहता तो पहले भागा होता, उसके बाद गुना, उसके बाद जोड़, उसके बाद अंत में घटाओ। तो यहाँ पे सिर्फ गुना, घटाओ और जोड़ है, तो पहले गुना होगा, फिर जोड़, अंत में घटाओ। तो हम लिखेंगे देखिए माइनस दो जोड़ दो दशमलव तीन माइनस दशमलव चार। तो पहले हम इन दोनों को गुना कर देंगे, ठीक है। इस ये सबको हम उतार लेंगे और जो गुना है पहले हम गुना करेंगे तो पंद्रह चौक कितना होता है साठ, पंद्रह चौक होता है साठ, ठीक है। अब यहाँ पे दशमलव कैसे बैठेगा, तो दशमलव के बाद एक अंक है और दशमलव के बाद एक अंक है, तो दोनों मिलकर दो अंक हो गया, यानी दशमलव के बाद दो अंक होना चाहिए। तो दशमलव को हम यहाँ पे बैठाएंगे और दशमलव को पहले हम शून्य लगाते हैं, तो शून्य दशमलव छः शून्य आ गया। इन दोनों को गुना करके एक दशमलव पाँच गुना दशमलव चार, ठीक है। तो अब देखिए माइनस का चिन्ह है इसके आगे, तो माइनस का चिन्ह, तो अब ये दोनों को हम जोड़ देंगे। तो इसको हम देखिए कितना है, दशमलव दो है, ठीक है, और किसको जोड़ना है, दो दशमलव तीन। तो दशमलव दो को हम इस तरह लिखेंगे, दशमलव के दायां तरफ वाला अंक दायां तरफ के ही सामने रहेगा। तो इसको जोड़ना है, तो देखिए तीन और दो पाँच, कितना आ गया दो दशमलव पाँच। या दशमलव के पहले देखिए शून्य हम लगा सकते हैं तो सामने सामने रहेगा, तीन और दो पाँच, फिर दो, कितना आ गया दो दशमलव पाँच। तो यहाँ पे हम लिखेंगे दो दशमलव पाँच माइनस शून्य दशमलव छः, ठीक है। तो दशमलव के बाद शून्य लिखें या ना लिखें कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, क्योंकि शून्य दशमलव छः और शून्य दशमलव छः शून्य एक ही एक ही चीज़ है। देखिए इसमें हम कितना भी शून्य लगा दें ये शून्य दशमलव छः ही रहेगा, तो इसीलिए हम शून्य इसका लिखें तो भी उतना ही आंसर आएगा और नहीं लिखें तो भी उतना ही आएगा। जैसे देखिए इसको हम घटाते हैं तो दो दशमलव पाँच से देखिए शून्य दशमलव छः को घटाना है तो कितना आएगा, पंद्रह में से छः गया नौ, इससे पैंचा लिया तो एक, एक दशमलव नौ। अगर मान लीजिए हम शून्य भी लगा देते हैं, जैसे यहाँ पे देखिए दो दशमलव पाँच से घटाओ शून्य दशमलव साठ यानी शून्य दशमलव छः शून्य, तो शून्य पंद्रह में छः गया नौ, ये हो गया एक, तो कितना आ गया इसका उत्तर एक दशमलव नौ शून्य। तो एक दशमलव नौ शून्य लिखें या एक दशमलव नौ लिखें, दोनों एक ही चीज़ है, ठीक है। तो हम इसका उत्तर हो गया एक दशमलव नौ, क्योंकि दशमलव के बाद शून्य कितना भी लगा दें आंसर वही रहेगा, दशमलव मतलब शून्य हटाने के बाद भी जो है वही रहेगा। फोर में है तो प्रश्न है पाँच घटाओ शून्य दशमलव शून्य शून्य पाँच माइनस शून्य दशमलव शून्य पाँच प्लस शून्य दशमलव पाँच। तो देखिए पाँच माइनस शून्य दशमलव शून्य शून्य पाँच है, माइनस शून्य दशमलव शून्य पाँच प्लस शून्य दशमलव पाँच है। तो जो प्लस प्लस है पहले उसको एक साथ लिख लेते हैं हम, तो पाँच और देखिए ये भी प्लस में है तो पाँच जोड़ शून्य दशमलव पाँच लिख लेंगे। उसके बाद जो माइनस में है उसको एक साथ लिख लेते हैं, तो शून्य दशमलव शून्य शून्य पाँच माइनस शून्य दशमलव शून्य पाँच। तो पाँच जोड़ शून्य दशमलव पाँच कितना होगा, तो इसको देखिए हम रफ में जोड़ते हैं, तो पाँच जोड़ कितना है, तो पाँच जोड़ है शून्य दशमलव पाँच, ठीक है। तो इस तरह से हम लिख सकते हैं यहाँ पे प्लस। तो देखिए पाँच हम यहाँ पे लिखेंगे क्योंकि पाँच के बाद हम दशमलव शून्य दे सकते हैं यहाँ पे, क्योंकि पाँच के बाद कुछ नहीं है तो दशमलव शून्य हम लगा सकते हैं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, ठीक है। अब देखिए इसको जोड़ देंगे तो पाँच पाँच और शून्य पाँच कितना आ गया, पाँच दशमलव पाँच। तो पाँच जोड़ शून्य दशमलव पाँच कितना हो जाएगा, पाँच दशमलव पाँच माइनस, अब इन दोनों को जोड़ेंगे तो इन दोनों को जोड़ने के लिए देखिए फिर से हम शून्य दशमलव शून्य शून्य पाँच और शून्य दशमलव शून्य पाँच, तो दशमलव को सामने ही रखेंगे, ठीक है। तो पाँच पाँच शून्य दशमलव, देखिए तो शून्य दशमलव शून्य पाँच पाँच हो जाएगा, क्योंकि सामने सामने ही जोड़ेंगे, जो भी अंक है सब सामने सामने ही रखना है, पहला दशमलव के दायां तरफ वाला पहला दूसरा अंक सब सामने होगा। तो कितना आ गया, शून्य दशमलव शून्य पाँच पाँच। तो हम लिखेंगे यहाँ पे शून्य दशमलव शून्य पाँच पाँच। अब इसको हम घटाएंगे तो पाँच दशमलव पाँच से इसको घटाना है शून्य दशमलव शून्य पाँच पाँच। तो इसको भी देखिए हम रफ में तो पाँच दशमलव पाँच है और घटाना है किसको, शून्य दशमलव शून्य पाँच पाँच को। यहाँ पे घटाव का चिन्ह देंगे और देखिए जब घटाना हो तो यहाँ पे हम शून्य लगा सकते हैं, क्योंकि दशमलव के बाद शून्य कितना भी लगाएं कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो अब देखिए इसको हम घटाएंगे तो ये शून्य से पाँच नहीं जाएगा तो इससे पैंचा लेगा, तो दस में से पाँच गया पाँच, ये हो गया नौ, नौ में से पाँच गया चार, ये हो गया देखिए पैंचा दिया तो चार हो गया और ये हो गया पाँच, तो पाँच दशमलव चार चार पाँच इसका उत्तर होगा। ठीक है, तो जब भी घटाना हो तो ऊपर में देखिए हम बराबर संख्या कर लेंगे दशमलव के बाद शून्य लगा करके, तभी देखिए घटाने में आसानी होगा, क्योंकि दशमलव के बाद हम शून्य कितना भी लगा सकते हैं। तो इसका उत्तर कितना हो गया, पाँच दशमलव चार चार पाँच। ठीक है, इसका उत्तर हो गया पाँच दशमलव चार चार पाँच। तो इस तरह हम प्रश्न चार तक हल कर लेंगे।